नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो गर्मी इस समय चल रही है, करीब 45 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हमारे यहाँ हो चुका है, तो इस टेम्परेचर में भी हम पालक को कैसे लगा सकते हैं और सिर्फ दो दिन में उसका जर्मिनेशन कैसे ले सकते हैं। तो वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। मैं वीडियो में आपको बताऊंगा कि पालक को एक नायाब तरीका जिससे आप दो दिन में मात्र पालक जर्मिनेट कर सकते हैं इस 45 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर भी। तो दोस्तों, इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो आइए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों देखिए, ये पालक के सीड्स हैं, इन्हें हम पानी में सोक कर लेंगे। अब देख रहे होंगे ये पालक के सीड्स हरे हरे हैं, ये चूँकि ट्रीटेड होते हैं तो इससे कोई दिक्कत नहीं है, आप परेशान ना हो कि हरे क्यों हैं, ये थोड़े केमिकल ट्रीटेड होते हैं। तो इन्हें हम आ, किसी भी बर्तन में या किसी बॉल में पानी डाल के थोड़ा भिगा के रख देंगे धूप में करीब तीन से चार घंटे के लिए, और चार घंटे बाद इसे हम बुआई करने के प्रोसेस में यूज करेंगे। तो चार घंटे के लिए हमने धूप में रख के छोड़ दिया है दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, पूरे चार घंटे बाद हमने सीड्स भिगाए हुए चार घंटे हो गए हैं। अब हम पानी को गिरा लेंगे। ये देखिए, अब जो सीड्स बचे हुए हैं इसको हम ऐसे अगर लगाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा जो है सीड्स गीले हैं, तो ये दूर दूर तक फैलेंगे नहीं। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे राख, और इन सीड्स में हम मिलाएंगे थोड़ी मात्रा राख की। ये देखिए, इससे क्या होगा कि जब हम सीड्स स्प्रिंकल करेंगे, अपनी बुआई करेंगे जब इसकी, तो ये अच्छे से दूर दूर एक दूसरे में चिपके हुए नहीं रहेंगे। ये देखिए, ये हमारी सीड्स तैयार हो गए हैं। अब आइए हम इसकी बुआई करते हैं। तो दोस्तों, बुआई करने के लिए मैंने जो मिट्टी तैयार की है मैं आपको दिखाऊं। इस प्रकार का ये मेरा ग्रो बैग है और इसमें मैंने ये लाइन लाइन नालियाँ बना ली हैं और इन्हीं नालियों में हम बुआई करेंगे। ये थोड़ा अच्छा तरीका होता है ताकि जब स्प्राउटिंग होती है, सीड्स जर्मिनेट होते हैं, तो इनकी जो डिस्टेंस होती है वो थोड़ी दूर दूर होती है, ये बहुत ज़्यादा घने नहीं होते, तो पौधे मरते नहीं हैं, सारे अच्छे से चलते हैं। तो इसमें करना क्या है, मैंने क्या किया हुआ है, मिट्टी को जो मिट्टी है इसको मैंने रात भर गीली कर दी थी और फिर इतनी टाइम को इसमें ये नालियाँ बना के और हर नाली में मैं इसके पालक के दाने स्प्रिंकल कर दे रहा हूँ और थोड़ी थोड़ी दूरी दूरी पे। तो इस प्रकार से देखिए,
ये देखिए दोस्तों, सभी नालियों में हमने सीड्स को स्प्रिंकल कर दिया है। अब हमें करना क्या है कि इसको सीड्स को हल्के हाथों से इस प्रकार से ढक देना है। जो भी बड़े ढुक्के हों मिट्टी के, उन्हें फोड़ दीजिए और इनको हम ऐसे अच्छे से ढक देंगे। और इसके बाद दोस्तों पानी जो देंगे, पानी देने का थोड़ा तरीका खास है, तो आप वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। पानी हम कैसे देंगे, ये थोड़ा हमने नया तरीके से इन गर्मियों में पालक लगाने का तरीका ढूंढा हुआ है, जिससे बहुत ही जल्दी आपके पालक के बीज स्प्राउट होंगे। तो ये देखिए। तो दोस्तों, इसमें वाटरिंग करने का जो हमने पालक लगाई हुई है, वाटरिंग करने का जो विशेष तरीका मैं आपको बता रहा था वो ये है कि ये देखिए, ये जूट का बोरा है जिसको हमने उस पालक लगाई हुई है अपनी मिट्टी के ऊपर बिछा दिया है और इस पे हम करेंगे वाटरिंग। इससे होंगे हमें दो फायदे। पहला कि वाटरिंग करने की वजह से जो हमारे सीड्स हैं वो देखिए मिट्टी से हट जाते थे, तो वो नहीं हटेगा, पहली चीज़ ये है। और दूसरा ये कि इतनी धूप के बावजूद भी जो पालक की सीड्स को नमी चाहिए जर्मिनेट होने के लिए, वो इस जो बोरा जो है हमारा जूट का बोरा, ये काफ़ी देर तक मॉइस्ट रहेगा ऊपर से और डायरेक्ट सनलाइट नहीं पड़ेगी, तो मिट्टी जो है ड्राई नहीं होगी और सीड्स बहुत ही फास्ट जर्मिनेट होंगे। तो मैं आपको दिखाऊंगा दो दिन के अंदर इस बोरे की मदद से हमारे सारे, सारे सीड्स जर्मिनेट हो जाएंगे। तो हमें अच्छे से बोरे को सुबह और शाम दोनों टाइम गीला कर देना है और नीचे जर्मी जो हमारे सीड्स हैं वो इस बोरे को गीले करने के साथ साथ अच्छे से जर्मिनेट हो जाएंगे। इसी प्रकार देखिए मैंने धनिया और चौलाई सब में ये बोरे बिछा दिए हैं और उनको मैं वाटरिंग कर दूंगा। तो इस प्रकार अगर आप बोरा बिछा के जूट का, खास जूट का बोरा बिछा के वाटरिंग करते हैं तो आपका पौधा बहुत ही जल्दी बीज जर्मिनेट होगा। तो दोस्तों ये देखिए पूरे दो दिन बाद का रिजल्ट है। मैं आपको दिखाऊं कि ये आपको दिखाई दे रहा होगा कहीं कहीं ये जो बोरा हमने बिछा रखा था इसके ऊपर, ऊपर से इसके अंदर से जो हमने पालक लगा रखी है वो बाहर की तरफ निकलने लगी है। तो ये आ, समय है जब आपको इस बोरे को हटाना है, क्योंकि अगर सारे पौधे इस बोरे के अंदर से बाहर निकल आएंगे तो फिर जब आप बोरा हटाएंगे तो पौधा डैमेज हो जाएगा। मैं आपको बोरा हटा के दिखाता हूँ कि इसके नीचे पालक की ग्रोथ कैसी है। आप देख पा रहे होंगे लगभग हमारी सभी पालक काफ़ी अच्छे से जर्मिनेट हो गई हैं। तो हमने आराम आराम से इस बोरे को अब हटा लेना है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी जर्मिनेशन हो चुकी है सभी सीड्स की हमारे जो हमने लगाई हुई हैं।
तो अब हमें इसे हल्के हल्के नम नमी बनाए रखनी है इसमें और अब पालक की जो ग्रोथ होगी वो काफ़ी फास्ट होगी। तो इस प्रकार देखिए सिर्फ़ दो दिन लगे हैं और सारी पालक हमारी जर्मिनेट हो चुकी है। अब
तो दोस्तों ये देख पा रहे हैं आप, ये आठ दिन बाद का अपडेट है हमारे पालक के। देखिए ये करीब करीब डेढ़ से दो इंच हो गई है पालक की साइज़। तो अब ये पालक अच्छे से ग्रो करेगी और करीब 20-25 दिन बाद ये हार्वेस्ट करने के लिए रेडी हो जाएगी। तो इस प्रकार दोस्तों अगर आप पालक लगाना चाहते हैं तो इस 40 डिग्री 45 डिग्री टेम्परेचर में भी आप पालक उगा सकते हैं और फास्ट जर्मिनेशन दो से दो दिन के अंदर आपको मिलेगी और एक महीने के अंदर आपको पालक हार्वेस्ट करने को इस तरीके से मिलने लगेगी। तो दोस्तों अगर जानकारी पसंद आई हो, तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कोई सुझाव हो या सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।